जय हिंद बच्चों welcome back in Shikha's classes. मैं Shikha Srivastava from Nandi Vani public school Bharwari Kaushambi. और आज हम लोग पढ़ेंगे चार वर्णों वाले शब्द। अभी तक हम लोग ने दो वर्ण पढ़ा और तीन वर्ण पढ़ा। अब हम लोग चार वर्णों को जोड़ेंगे और उससे शब्द बनाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिए, ये है थ, र, म, स। तो थ, र, थर और म, स, मस, थर, मस, थर्मस, है ना। ये देखिए क्या बना है, थर्मस। यहाँ पे देखिए प, न, घ, ट, प, न, पन, घ, ट, घट, पन घट। अब आप ये मत करिएगा कि चारों को एक साथ जोड़ के आप पढ़ने की कोशिश करें, नहीं पढ़ पाएंगे। पहले हम लोग दो दो वर्णों को एक साथ मिलाएंगे, ठीक है। तो इन दोनों के बनने पर जो हो रहा है फिर इन दोनों को हम लोग जोड़ देंगे। जैसे प न पन, तो पन और घ ट घट, पन घट, आधा आधा जोड़ेंगे तो अच्छे से बोल भी पाएंगे आप लोग, ठीक है। यहाँ पर देखिए पनघट, ये देखिए कुआं है ना, तो क्या होता है ये पनघट, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए श ल ग म, शलगम, तो कैसे होगा, श ल शल और ग म गम, शलगम, ठीक है। श ल शल ग म गम। यहाँ पे देखिए शलगम बनाए ना, इन सबको हम लोग ने जोड़ दिया तो प्लस कर दिया। अब यहाँ पे द म क ल, ये क्या बनी है, द म दम और क ल कल, दमकल, ठीक है। दो दो वर्णों को जब हम पूरा एक शब्द बना लिए, थ र थर और म स मस, अब इन दोनों वर्णों को हम जोड़ देंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, थर्मस, पनघट, शलगम, दमकल, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये क्या है, इससे भी हम लोग इसी तरीके पढ़ेंगे। त र क श, क्या बनेगा, त र तर और क श कश, इन दोनों को जोड़िए, त र तर और क श कश, तर कश, है ना, तर कश। ये देखिए ये पूरा क्या बना है, तरकश, है ना। अब यहाँ पर देखिए अ च क न, ये क्या बना है, अचकन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या बना है, अ च अच और क न कन, इन दोनों को जोड़िए अच कन, तो ये बन गया हमारा अचकन। ये देखिए ब र ग द, ये क्या बना है, ब र बर और ग द गद, बरगद, ठीक है। अब नीचे वाला देखिए, अ द र क, तो अ द अद और र क रक, अद रक, ठीक है। इसे आप रीड करिएगा। अब यहाँ पर देखिए, क ट कट, ये देखिए क ट ह ल, तो पहले हम इन दोनों को जोड़ देंगे, कट ह ल हल, कट हल, ठीक है। ये देखिए कट हल बना है। ट म ट म, ट म टम और ट म टम, टम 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 टम। अ ज ग र, ये देखिए बना है ना, तो अ ज अज और ग र गर, अज गर। उप उप और वन वन, उपवन। म ख म ल, तो म ख मख और म ल मल, मख मल। ब र बर और त न तन, बरतन, ठीक है। अ स अस, ल म लम, असलम, ठीक है ना। दो दो वर्णों को जोड़िए और फिर उसे जोड़कर चार वर्णों का शब्द बनाइए। ये देखिए, वैसे तो ये अब आपका होमवर्क है, आप इसे अपनी बुक में कंप्लीट करिएगा। हम एक एग्जाम्पल आपको बता देते हैं, ठीक है। ये देखिए, स र क स, तो इसे आपको उसी तरीके जोड़ के लिखना है। सबसे पहले क्या लिखा है, स, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, स, फिर र। अच्छा, एक चीज़ देखिएगा कि ये जो बुक है इसमें ये तीन लाइन बनी है, तो इन तीनों लाइन का उपयोग करिएगा, ये नहीं कि ऐसे छोटा-छोटा करके या फिर गंदी राइटिंग में लिख दे, ठीक है। सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखिएगा। अब क देखिए, पूरी लाइन का उपयोग करिए, क लिखिए और फिर ये स लिखिए। ये देखिए मैंने लिखा है ना सुंदर सा, आप भी ऐसे ही लिखिएगा। एक और मैं बता देती हूँ, उसके बाद नीचे का आप अपने आप से करेंगे। ब र ग द, तो पहले क्या लिखेंगे, ब, फिर र, फिर ग, फिर द. बड़ा बड़ा लिखिएगा ताकि तीनों लाइन का उपयोग हो जाए, ठीक है। बाकी का आप अपने आप से करेंगे। This is your homework, okay. Till then bye.